या आप एग्जांपल देखें, इस एग्जांपल में एक वेरिएबल है u int two fifty six, यानी कि आपने 256 बिट का एक वेरिएबल बनाया है जिसमें 256 बिट्स हैं, वैल्यू उसमें स्टोर की है 10। अब अगर आप u int eight में या u int sixteen में उसे रखने जाएंगे तो कंपाइलर अलाउ नहीं करेगा, क्योंकि कंपाइलर के लिए 256 बिट्स हैं और आप उसे स्टोर करना चाह रहे हैं 16 बिट के अंदर, तो कंपाइलर समझ रहा है कि बाकी की जो बिट्स हैं वो कहाँ जाएंगी, बाकी बिट्स तो लॉस हो जाएंगी, तो इसलिए कंपाइलर आपको डायरेक्टली अलाउ नहीं करेगा, इम्प्लिसिट कन्वर्जन नहीं हो पाएगी। तो आपको u int sixteen का फंक्शन यूज़ करना पड़ेगा, जैसे कि हमने यहाँ पे यूज़ किया है u int sixteen b equals to u int sixteen round bracket और 256 के वेरिएबल को हमने उसमें पास कर दिया। अब कंपाइलर क्या करेगा, ये फंक्शन क्या करेगा, ये फंक्शन पहली 16 बिट्स पिक करेगा, बाकी बिट्स को लॉस कर देगा और वो वैल्यू इन 16 के वेरिएबल में स्टोर हो जाएगी। क्योंकि वैल्यू वो है जो u int two fifty six में भी स्टोर हो सकती है और u int sixteen में भी स्टोर हो सकती है, इसलिए कोई डेटा लॉस नहीं होगा, 10 दोनों में स्टोर हो सकता है, इसलिए ये कन्वर्जन हो जाएगी, आपको एक्सप्लिसिटली करनी पड़ेगी, डेटा लॉस कोई भी नहीं होगा। ये एक और एग्जांपल देखें, इस एग्जांपल में हमने जो वेरिएबल बनाया है वो है u int sixteen का, उसमें वैल्यू रखी है 300 और उसमें हमने इंट एट का एक वेरिएबल बनाया है। अब u int sixteen बड़ी डेटा टाइप है, u int eight छोटी डेटा टाइप है, जैसे कि हम पिछले एग्जांपल में देख चुके थे 256 बड़ी है, 16 स्मॉलर है, यहाँ पर 16 बड़ी है और u int eight smaller data type है। अब आप इसको रखने जाएंगे तो आपको एक्सप्लिसिट कास्ट करना पड़ेगा अगेन, क्योंकि कंपाइलर अलाउ नहीं कर रहा, तो आपने u int eight round bracket में 16 का वेरिएबल डाल दिया। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि इस वक्त u int sixteen में जो वैल्यू है वो u int eight की रेंज से बाहर है। u int eight में 255 तक वैल्यू आ सकती है, u int sixteen में 300 पड़ा हुआ है, यानी कि u int eight की रेंज से ज़्यादा। तो अब जब आपने इस वेरिएबल को एक्सप्लिसिटली कंपाइलर को कह दिया आप एक्सप्लिसिटली फोर्सफुली कन्वर्ट कर दें, तो उसने पहले 8 बिट उठाए u int sixteen के और u int eight में रख दिए, जिसकी वजह से कुछ डेटा जो कि अगले 8 बिट्स में था वो लॉस हो गया, तो आपका डेटा लॉस हो जाएगा ऐसे केस में। तो एक्सप्लिसिट कास्टिंग करते वक्त आपको बहुत ज़्यादा ख्याल रखना पड़ेगा कि आप कन्वर्ट क्या करने जा रहे हैं, क्या डेटा लॉस आपके लिए एक्सेप्टेबल है। अगर डेटा लॉस एक्सेप्टेबल है तो, तो आप यूज़ कर सकते हैं, वरना आप एक्सप्लिसिट कास्टिंग उसके लिए यूज़ करेंगे जब आपको पता हो कि वैल्यू कन्वर्ट हो सकती है लेकिन कंपाइलर अलाउ नहीं कर रहा, इसलिए हम एक्सप्लिसिट कास्टिंग के थ्रू यूज़ कर रहे हैं।
ये एक और एग्जांपल देखें। इस एग्जांपल में हमने इंट 16 में 300 स्टोर किया है और इंट 8 यूज़ किया है। अब ये यू इंट नहीं है, ये इंट है। तो इंट 16 अगेन बड़ी डेटा टाइप है, इंट 8 छोटी डेटा टाइप है। इंट 8 में 127 पॉजिटिव तक वैल्यू आ सकती है, तो ये भी हमें अलाउ नहीं कर रहा, तो इसलिए एक्सप्लिसिट कास्टिंग इंट 8 लिख के किया। अब वैल्यू रेंज ज़्यादा थी, यहाँ पे भी आपका डेटा लॉस होगा, एक्सप्लिसिट कन्वर्जन हो जाएगी, आखिर के आठ बिट्स लॉस हो जाएंगे। जो पहले आठ आठ बिट पिक करेंगे उसकी बाइनरी कन्वर्जन से जो वैल्यू बनेगी वो आपका आउटपुट होगा।